अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो मौजू है और जिस टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं वो Namaz ke andar ruku ki sunnatein हैं कि ruku Karne Ka sunnat tariqa kya hai और ruku के अंदर सुन्नतें कितनी है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो की तरफ चलते हैं। Ruku के अंदर आठ सुन्नतें हैं। सबसे पहले नंबर पर है कि ruku की तकबीर कहना। जब हम ruku के लिए जाएंगे तो ruku की तकबीर कहेंगे, तो ये तकबीर कहना sunnat है। दूसरे नंबर पर है कि ruku के अंदर घुटनों को दोनों हाथों से मजबूती के साथ पकड़ना। इसका मतलब यह है कि जब दूसरा आदमी देखेगा कि आप ruku में हो तो उसको ऐसा लगना चाहिए कि आपने मजबूती के साथ घुटनों को पकड़े हुए हैं, लेकिन उसको पकड़ना नहीं है इस तरीके से जिस तरीके से हम कोई चीज पकड़ते हैं ऐसा पकड़ना नहीं है, हाथ को रखना है। लेकिन जब बाहर वाला कोई देखे तो उसको ऐसा लगना चाहिए कि उसने अपने घुटने को मजबूती के साथ पकड़ रखा है। तीसरे नंबर पर है कि ruku के अंदर घुटने पकड़ते वक्त उंगलियों को कुशादा रखना, यानी मतलब इस तरीके से जैसे हमारा घुटना है तो हम जब घुटने को इस तरीके से पकड़ेंगे तो हमारी उंगलियां जो है वो इस तरीके से कुशादा रहेंगी, खुली हुई रहेंगी, बिल्कुल इस तरीके से बंद और चिपकी हुई नहीं रहनी चाहिए। उंगलियों को खोलकर और कुशादा करके रखना चाहिए। चौथे नंबर पर है कि पिंडलियों को सीधा रखना, यानी हमारे घुटने से लेकर टखने तक दरमियानी जो हिस्सा है उसको पिंडली बोलते हैं, तो उस पिंडली को सीधा रखना। कोई कोई हजरात ऐसे होते हैं, मेरे भाई बहुत से ऐसे होते हैं, जब ruku करते हैं तो जैसे ये मान लो पिंडली है तो इसको इस तरीके से बेंड करके रखते हैं, मोड़ के रखते हैं, ऐसा नहीं बल्कि इस तरीके से सीधा रखेंगे, यानी घुटना और हमारी जांग तो बिल्कुल एकदम स्ट्रेट होना चाहिए, उसको मोड़ के नहीं रखना चाहिए। पांचवें नंबर पर है कि पीठ को बिछा देना। जब हम ruku करेंगे, मान लो इस तरीके से ruku करेंगे, तो ruku करते वक्त हमारी जो पीठ होगी उसको बिल्कुल इस तरीके से बिछा देंगे। जब हम पीठ को बिछा देंगे तभी हमारी sunnat अदा होगी। कोई कोई लोग होते हैं इस तरीके से रखते हैं पीठ को, बल्कि सर को ज्यादा ऊपर रखते हैं या फिर सर को ज्यादा नीचे रखते हैं। इस तरीके से नहीं रखना चाहिए, बल्कि पीठ को बिछा देना चाहिए कि अगर कोई गेंद, गोल चीज, कोई गेंद जैसी कोई चीज बीच में रख दी जाए तो वह अपनी जगह पर ही रहे, ना आगे जाए ना पीछे जाए, इस तरीके से पीठ को बिछा देना है। एक बात यहाँ पर यह होती है, आजकल लोगों के अंदर ये बहुत ज्यादा पाई जाती है कि जब वो पीठ को मतलब बिछाते हैं तो पीठ को बिछाने के वक्त पीठ को बराबर करते हुए वो अपने कोहनियों को इस तरीके से मोड़ लेते हैं। तो कोहनियों को नहीं मोड़ना, कोहनियां बिल्कुल इस तरीके से सीधी रहेंगी। कोहनियां सीधी रखकर तब जाके पीठ को बिछा देना है कि कोहनियों मतलब पीठ को बिछा देने के चक्कर में कोहनियों को इस तरीके से मोड़कर बाहर की तरफ रखेंगे तो इस तरीके से सही तरीका नहीं है, बल्कि हाथों को बिल्कुल सीधा रखेंगे। छठे नंबर पर है कि सर और सुरीन को बराबर रखना। मान लो हम इस तरीके से ruku करेंगे तो ruku के अंदर ये सर है और ये सुरीन है यानी चूतड़, तो इसको और इसको बिल्कुल बराबर रखेंगे। सर ज्यादा उठा हुआ या फिर ज्यादा नीचे इस तरीके से नहीं रखना चाहिए, बल्कि सर और सुरीन बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। जो लेवल सर का होगा वही लेवल सुरीन का भी होना चाहिए, तभी जाके हमारी पीठ भी बिल्कुल बिछ जाएगी और पीठ बिल्कुल बराबर होगी। सातवें नंबर पर है कि ruku के अंदर कम अज कम तीन बार सुबहाना रब्बियल अजीम कहना, यानी ruku ki tasbi कहना। Ruku के अंदर कम अज कम तीन बार कहना यह Sunnat है। आठवें नंबर पर है कि ruku से उठते वक्त इमाम को तस्मी, तस्मी यानी समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़ा होना, और मुक्तदी को तहमीद, तहमीद कहते हैं रब्बना लकल हम्द को, कि जब मुक्तदी उठेगा तो रब्बना लकल हम्द कहेगा। और अगर कोई मुनफरिद है यानी अपनी नमाज अलग पढ़ रहा है, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है कि मुक्तदी किसे कहते हैं, मुनफरिद किसे कहते हैं और मसबूक किसे कहते हैं, उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो अगर कोई मुनफरिद है तो वो दोनों कहेगा, यानी तस्मी और तहमीद दोनों कहेगा, यानी जब ruku से उठेगा तो समी अल्लाहु लिमन हमीदा भी कहेगा और रब्बना लकल हम्द भी कहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आपके सभी दोस्तों तक ये सारी बातें पहुंचे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।